आज के इस video me hum baat karenge कि मानव में बच्चे का लिंग निर्धारण कैसे होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है, काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स video को लाइक कर दीजिए यार, काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है video को बनाने में। तो चलिए करते हैं शुरू। अब देखिए, सबसे पहले मानव में छियालीस गुणसूत्र होते हैं और जोड़ों की बात करें तो तेईस जोड़े होते हैं, जिसमें से पुरुष में और मादा में बाईस जोड़े दोनों में समान होते हैं, लेकिन तेईसवां जोड़ा पुरुष में एक्स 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 वाई होता है और मादा में एक्स एक्स होता है। यानी नर में बाईस प्लस एक्स वाई और मादा में बाईस जोड़े प्लस एक्स एक्स होते हैं। अब बात करें संतान निर्धारण में जो भाग लेते हैं पुरुष के बाईस प्लस तेईसवां जो गुणसूत्र होता है वो एक्स होता है और बाईस प्लस वाई इस प्रकार करके मादा में बाईस प्लस एक्स और बाईस प्लस एक्स इस प्रकार से दोनों के तेईस तेईस जोड़े मैंने आपको दिखा दिए तेईस तेईस गुणसूत्र कैसे भाग लेते हैं। अब बताता हूँ कि पुरुष कोशिका, नारी कोशिका और उससे संतान कौन सी होती है, किस प्रकार इनका निर्धारण होता है, यानी कि कौन से भाग लेने पे संतान का निर्धारण कैसे होता है। बात करें पहले पुरुष कोशिका में, तो अगर पुरुष की यानी 22 प्लस तेईस का जो गुणसूत्र होगा वो अगर एक्स लेता है और मादा में 22 प्लस तेईसवां गुणसूत्र एक्स लेता है, तो इस प्रकार जो संतान के गुणसूत्र होते हैं वो चवालीस प्लस एक्स एक्स होते हैं और संतान क्या होती है, लड़की होती है। यहाँ पर मैंने 22 देखिए समान होते हैं तो 22 को इसमें इंक्लूड नहीं किया है, सिर्फ एक्स एक्स और एक्स वाई बताया। तो अगर एक्स एक्स लेते हैं तो संतान होती है लड़की, और अगर पुरुष से एक्स, क्योंकि नारी का दूसरा भी जो गुणसूत्र होता है वो एक्स ही होता है बाईस प्लस, तो नारी से क्या लेगा, जाहिर सी बात है एक्स लेगा, तो संतान क्या होती है एक्स एक्स यानी लड़की। तीसरी कंडीशन, अगर पुरुष से बाईस यानी बाईस प्लस बाई इस प्रकार तेईस जोड़े और मादा से बाईस प्लस एक्स इस प्रकार तेईस गुणसूत्र, तो ते, तेईस क्या हो गए पुरुष के बाईस प्लस बाई ना, और जो मादा के हो गए बाईस प्लस एक्स, तो इस प्रकार ही हो गए चौवालीस प्लस एक्स वाई, तो क्या होता है लड़का। तो चौथी कंडीशन भी यही होती है कि पुरुष से वाई, मादा से एक्स और संतान क्या होती है एक्स वाई लड़का होती है। तो video अगर आपको पसंद आई हो लाइक kijiye, dosto ke sath share kijiye और फॉलो करना ना भूलें।